अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट नंबर वन के टॉपिक नंबर टू का एक नया टॉपिक जिसका नाम है डिज़ाइन एट्रीब्यूट्स। जैसे कि आप जान ही चुके हैं कि जब हम बच्चों के लिए किताबों की सिलेक्शन करते हैं तो हमें कंटेक्चुअल एट्रीब्यूट देखने होते हैं, डिज़ाइन एट्रीब्यूट देखने होते हैं उस किताब के अंदर, उसके डायडेक्टिक एट्रीब्यूट देखने होते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे कि जब हम किताबों की सिलेक्शन करते हैं बच्चों के लिए तो उसके डिज़ाइन एट्रीब्यूट में हमें क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए और अंदाज़ा लगाना चाहिए कि ये किताब एक बेस्ट किताब है इस उम्र के बच्चों के लिए। तो आज हम जो डिज़ाइन एट्रीब्यूट स्टडी करने जा रहे हैं वो हम देखेंगे कि बर्थ से लेके दो साल तक का बच्चा जब हम उसे किताबें इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो वो किताबें कैसी होनी चाहिए, उनमें क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए specific to the design. So सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये इतने छोटे बच्चे के लिए जो कि अभी पैदा हुआ है या जिसे आप ज़ीरो या बर्थ के नाम से किताबों में आइडेंटिफाई करते हैं दो साल तक के लिए, उस बच्चे की कम्युनिकेशन स्किल्स क्या होती हैं और उस बच्चे की Visual Skills क्या होती हैं और इन दोनों के दरमियान क्या ताल्लुक होता है। सो, आज के टॉपिक में यही हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव है कि हम ये देखना चाहेंगे कि हमारी जो Visual Skills हैं बच्चों की वो कैसे डेवलप होती हैं और उनके क्या कंट्रीब्यूशन होता है और हमारे बर्थ से लेकर दो साल तक के बच्चों के लिंग्विस्टिक एट्रीब्यूट कैसे होते हैं, वो कैसे कम्युनिकेट करते हैं या उनसे कैसे कम्युनिकेट किया जा सकता है। जैसे कि आप जानते ही हैं कि जो कुछ भी कंटेंट इसके अंदर मौजूद है उसका रेफरेंस नीचे दिया हुआ है, आप ये आर्टिकल वहाँ से डाउनलोड करके इसको गो थ्रू कर सकते हैं। आपके सामने यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग बुक है जिसका इमेज आपको रिप्रेजेंट किया जा रहा है और इस बुक का नाम है चिका चिका बूम बूम और ये मार्टिन ने और आर्कम्बल्ट ने लिखी है और हम इस बुक के रेफरेंस से ये तमाम डिज़ाइन एट्रीब्यूट बर्थ से लेकर ज़ीरो से लेके और दो साल तक की उम्र के बच्चों के लिए देखेंगे। सो, हम आ जाते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि उनकी डेवलपमेंटल पैटर्न क्या होता है बर्थ से लेकर दो साल तक के बच्चों का और वो पैटर्न में कम्युनिकेशन स्किल्स बच्चों की कैसे डेवलप होती हैं। तो हमारे पास यहाँ पे रेफरेंसेस हैं, डेफिनेटली ये डेवलपमेंटल अप्रोचेस की तरफ से हैं कि ज़ीरो से लेके छः माह तक का बच्चा जो होता है वो किस तरह कम्युनिकेट करता है। उसका मेन इंपॉर्टेंट एलिमेंट है क्राइंग, वो रोता है, अपने फेशियल एक्सप्रेशन से बताता है क्योंकि अभी उसे बातें करने नहीं आया होता। तो ये एक बेसिक तरीका होता है जिसके थ्रू वो कम्युनिकेट करता है। छः से दस माह तक का बच्चा जो होता है वो बैबलिंग स्टार्ट करता है और बैबलिंग के अंदर एक्चुअली वो अपने साउंड्स निकाल रहा होता है पर एक्चुअल वर्ड्स जो हैं वो बहुत थोड़े थोड़े वर्ड्स बोल सकता है।
दस से लेकर अठारह माह तक का बच्चा जो है वो एक वर्ड बोलता है और अठारह से लेके चौबीस माह तक का बच्चा, यानी कि एक साल से थोड़ा सा ऊपर बच्चा जो होते हैं या दो साल तक के बच्चे होते हैं, वो जुमले बोलना शुरू कर देते हैं और कभी वो एक या दो जुमले के कॉम्बिनेशन में ला के बोल सकते हैं। सो, uh, ये एक हमारे पास मौजूद है एक स्केल कि यहाँ तक मोस्टली बच्चे इस किस्म की कम्युनिकेशन स्किल या उनकी लिंग्विस्टिक स्किल्स डेवलप हो जाती हैं। सो, इन स्किल्स को सामने रखते हुए हम बुक्स बनाते हैं, यानी ज़ीरो से लेके दो साल तक के बच्चे के लिए हम ये देखते हैं कि वो जो किताबें हम उनके साथ इस्तेमाल करने जा रहे हैं, खेलने जा रहे हैं, उन्हें इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं, उनमें कैसे वर्ड्स होने चाहिए और कितने सेंटेंसेस होने चाहिए, वो डिटर्मिन करती है कि ये किताब, उसके नंबर ऑफ़ वर्ड्स ये कितने माह और साल की उम्र के बच्चे के लिए होंगे। अब आ जाते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर और नेक्स्ट स्लाइड में लिखा हुआ है हमारे पास कि डेवलपमेंटल एस्पेक्ट क्या हैं, हमारी विजुअल कैपेसिटीज़ क्या हैं ज़ीरो से लेके दो साल तक के बच्चे के लिए। तो जैसे जैसे बच्चे ग्रो करते हैं उनकी सेंस और साइट दोनों जो है एक्सपेंड होना शुरू हो जाती हैं और इसकी वजह से जो उनकी कम्युनिकेशन है उसका मेन एलिमेंट जो है वो Visual Skills हो पहले डेवलप होती हैं और आपकी वर्बल स्किल्स बाद में डेवलप होती हैं। इसका मतलब ये है कि बच्चे पहले देख के समझना सीखते हैं, बाद में वो आपकी बातें सुन के या बोल के बताना सीखते हैं, तो वो विजुअल क्लूज़ पहले लेना शुरू कर देते हैं। तो अब हमारे पास क्या चीज़ मौजूद है, हम कैसी किताबें बनाएं या कैसी किताबें सिलेक्ट करें जिसके अंदर इतने अच्छे विजुअल क्लूज़ हों कि बच्चों के लिए उनके साथ इंटरेक्शन इंटरेस्टिंग भी हो, आसान भी हो और अट्रैक्टिव भी हो। उसके लिए हमारे पास कुछ चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं जो इस हेडिंग के नाम से आपके साथ चल रही हैं, things that stimulate children sense of sight, जिससे बच्चों को एक्साइटमेंट होती है। नंबर वन, किताब का साइज़। किताब कितनी बड़ी होनी चाहिए? इतनी बड़ी होनी चाहिए कि उसके अंदर जो विजुअल्स हैं वो क्लियरली बच्चे को नज़र आएँ। आपकी क्वालिटी ऑफ कवर कैसा होना चाहिए? ब्राइट होना चाहिए, खूबसूरत होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए। और ब्राइटनेस ऑफ कलर्स कैसे होनी चाहिए? आपके जो पेजेस हैं उसके ऊपर विजुअल्स बने हैं उनके रंग कैसे हों? अगर रंग क्लियर होंगे, सिंगुलर होंगे और आ, उनके अंदर बहुत ढेर सारे शेड्स नहीं होंगे तो वो बच्चों को अट्रैक्ट करेंगे, स्पेशली ज़ीरो से लेकर दो साल तक के बच्चे के लिए, और उनकी कन्फ्यूजन को कम रखेंगे। Dynamics of lines, confusing lines नहीं होनी चाहिए, सिंपल लाइंस होनी चाहिए। यूनिटी इन कंट्रास्टिंग कलर, जब हम कंट्रास्टिंग कलर यूज़ कर रहे होते हैं तो उसके अंदर एक यूनिटी हमें नज़र आनी चाहिए, शेड्स का एलिमेंट कम होना चाहिए। Organisation of element on the page, जो आपका पेज है उसके अंदर आपका टेक्स्ट भी है, आपके मुख्तलिफ विजुअल्स भी हैं और मुख्तलिफ फिगर्स भी हैं, वो कैसे अलाइंड हुए हुए हैं, उनकी अलाइनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों के इंटरेस्ट को मेंटेन रखने के लिए। आपका कागज़ कैसा है किताब का, क्योंकि ये छोटे बच्चे हैं तो क्वालिटी ऑफ पेपर बहुत अच्छी होनी चाहिए और अमूमन हम इतने छोटे बच्चों के लिए बोर्ड बुक्स इस्तेमाल करते हैं, हम कागज़ नहीं देते क्योंकि वो बहुत आसानी से फाड़ दिए जाते हैं।
क्वालिटी ऑफ लेटर क्या होना चाहिए कि जो फॉन्ट साइज़ आप इस्तेमाल कर रहे हैं ज़ीरो से लेके दो साल के बच्चे के लिए, उसका साइज़ क्या होना चाहिए, ये हम आगे पढ़ेंगे। और जो आपकी किताब की बाइंडिंग है वो कैसी होनी चाहिए, क्या वो टेप बाइंडिंग होनी चाहिए, क्या वो ग्लू से बाइंड होनी चाहिए, क्या उस पर तार लगी होनी चाहिए। अब हमें देखना है कि इन तमाम एलिमेंट्स को बच्चे की उम्र के साथ और फिर किताब की सिलेक्शन करनी है। Thank you so much.